भगबान स्री राम ने इस धर्दी पर कई हजारु साले तक साजन किया और प्रीथवी पर धर्ग की आस्थापना की लेकिन एक समय ऐसा भी आया जब भगबान स्री राम ने अपने प्रानों का त्याग करना परा यदि आप भी चाहते हैं कि भगबान स्री राम ने अपने प् त्यागना पड़ा था भगबान स्री राम ने धर्दी पर एक हजार वर्सुसी भी ज्यादा समय तक सासन किया था अपने इस लंबे सासन में भगबान राम ने कई ऐसे काम किये जिन्हों ने तो धर्म की एक गौरवनिये इतिहास परदान किया ब्रह्म पुरान के अनुसार ए पर हुर राम ने उन्हें एक कक्ष में ले गए और द्वार पर अपने छोटे भाई लक्षमन को खरा कर दिया और कहा कि यदि उनके और उस संत के बीच कोई आया तो वे सेम हुँ से मिर्दुदंड देंके लक्षमन ने अपने बड़े भाई की आग्या का पालन करते हुए दोनों को उस कमरे में एकांत में छोड़ दिया और खुद बाहर पाहरा देने लगी वह प्रिद संत कोई और नहीं बलकि विस्नुलक से भेजा गया काल देव थे उड़ें पर वो राम को यह बताने के लिए भेजा गया था कि उनका धरती पर जीवन पुरा हो चुका है और उन्हें अब अपनी लोग वापस लोटना है लेकिन उसी समय अच्छानक द्वार पर रिसी दुरवासा आगे उन्होंने लक्षमन से कहा की अंदर जाने को लेकिन लक्षमन ने उन्हें साफ मना कर दिया रिसी दुरवासा को उनके क्रोधों के लिए जाता है उनके क्रोध क को हर किसी को भुगतना पड़ता है लक्षमन के बार बार मना करने पड़ भी रिशित दुर्वासा अपनी बात से पीछे नहीं हटे और अंत में भगबान सिर्राम और लक्षमन की शिराप देने की चेतावनी देने लगे जिसके बाद लक्षमन की चिंता और भी अधिक रहे थे कि वह अपने भाई की आग्या का पानन कैसे किरे या फिर उन्हें शिराप मिल्ले से बचाए इसके बाद लक्षमन नी एक कठोर फैसला लिया और अपने प्रानों की चिंता ना करते हुए बगबान सिर्राम के पास पहुँच गए लच्पन को चर्चा में बाधा डालने के लिए शिर्राम ही दुविधा में पड़ गए एक तरफ वो अपने फैसले से मजबूर थे तो दूसरी तरफ भाई के प्यार से मजबूर थे उस समय शिर्राम ने अपने भाई को मिर्तु डंड देने के अस्थान पर देश से बाहर निकल जाने को कहा उस काल में द सर्युक नदी के पास गए नदी के अंदर जाते ही कोई शेसनाक की रूप में बदल गए और वीशनों लोग चले गए अपने भाई के चले जाने के सिर्राम काफी उदास हो गए जिस परकार राम के बिना लच्छमन नहीं रह सकते थे उसी परकार लच्छमन के बिना राम नहीं रह सकते थे उन्होंने भी इस लोग से चले जाने का विचार किया तब प्रफु श्रीराम ने अपना राजपाठ और पद अपने पुत्रों के साथ अपने भाई के पुत्रों को शौप दिया और शर्युक नदी की ओर चले गए इसके बाद भगबान श्रीराम ने श संदिया